हेलो दोस्तों, आज हम और्गनिक सॉल्वेंट के प्यूरिफिकेशन का एपिल्डो 2 है इसमें हम देकर आए हैं कैसे एथेनॉल को प्यूरिफाई करें अब एथेनॉल बहुत कॉमन है इसको वाइन सब्सक्राइब यूज होता है एथेनॉल यह होता है वाइटर को बहुत जल्दी से अब्जार करता है यह क्या होता है हाइग्रोस्कोपिक होता है हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होता है और वाइटर इथेनॉल मिलकर एजियो ट्रॉपिक मिक्चर बनाते हैं एजियो ट्रॉपिक मिक्चर बनाते हैं लेकुल फेज में जिनका रेशियो जितना रहेगा उतना वेपर फेज में है तो इसको हम एजो टॉपिक कहते हैं इसमें लगभग फोर फोर टुफाइब परसेंट वाचर इंप्योटिज होती है ठीक है एजो टॉप सलूशन में अब इसको रिमूब करने के लिए कैसे करें पहला मेथड है होता है कि आप इसको 3-angestorm molecular shave के ऊपर ओवरनाइट इसको रख देजे राज भर इसको रख देजे अगले दिन आपको जिसमें जिस कंटेनर में आप मादो इसको इसमें रखते हो 3-angestorm molecular shave में आपने एथनॉल को रखा इसको अच्छे से पैक करके ओवरनाइ में प्रचलन में आया है रिवर्स आस्मोसिस से क्या हो तो वाटर के इंप्योटि को हटाया जा सकता है और जो सबसे लाश्ट वाला जो हम यूज कर रहे हैं जो आपको चीजे बता रहे हैं ये काफी एफेक्टिव होता है हम इसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं ये क्या होता है इससे super dry absolute ethanol आपको मिलता है आए देखते हैं कैसे मिलता है क्या होता है अब इसमें क्या होता सबसे पहले magnesium turnings लेने होते हैं क्या magnesium turnings मैगन annotation turnings प्योड है activate form में है एस Signi Color का होता है एसलेटी या हविका Gray Color का ठीक है होता है Light White Signi करता है अगर अक्सिडाइज हो गया तो अगर ब्लैक कलर का हो जाता है ठीक है ब्लैक कलर का हो ďता है अगर ब्लैक कलर का भी हो गया आपके Lab में तो उसको फेकना नहीं उसको सायने कैसे करते हैं उसके बारे में देखते हैं क्या होता है कि जो आपका मैगनेशन टर्णंग से ब्लैक हो गया इसको आप HCL में लेके इसको आप सोनिकेट करो या तो आप RV में लेके इसको रोटेट करो ठीक है उसके बाद इसको rinse करना है ठीक है और फिर diethyl ether अगर diethyl ether नहीं है तो acetone से या acetone भी नहीं है तो आप ethanol या ethanol से etos से इसको rinse करना है इसको wash करना है ठीक है rinse करना या wash करना wash करने के बाद इसको आप dry कर देंगे vacuum dry या oven dry कर देंगे अब जो आपको मिला अब आपको एक्टिवेटर या signing इसमें क्या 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 आपको इंस्ट्रुमेंट चाहिए आपको आपको आजबी चाहिए 200 लीटर का आपको आजबी कंडेंसर चाहिए रिफ्लक्स कंडेंसर इसको बोलते हैं कंडेंसर एक चाहिए और एक गार्ट्यूब चाहिए जो गार्ट्यूब होता होका उसमें तो कैलिसम क्लॉराइड इन्हेडिट कैलिसम क्लॉराइड इसमें फिल करेंगे 먹ए नहीं के कार्व schemes का इसमें की K plugins करते हैं ठीक है यह धिया दियान देना एक काρङट Lustू आइलबात भी आपको चाहे हैं ठीक है मैं लैप के परबस से बतारा रहा हूं फिर क्या होता है आपको यहां पर आप आपने इस प्रकार से आपने इसको रख दिया आल बात के उपर ध्यांदेदा इसमें सरसे पहले आपको मैगनेसियम लेना मैगनेसियम टरनक्स 5 ग्राम लेना है इसमें प्लस 0.5 ग्राम आपको आयोडेन मिलाना है अभी और कुछ नहीं यहां पर आपने ले लिया इतना इसको 80-90 डिग्रे जेंटली आराम से इसको गरम करना है गरम करने के बार क्या होता ह पहला step A करना है, second step में क्या होगा है, iodine की coating होने के बार आप इसको लगभग 1 to 2 hours इसको करेंगे, ठीक है, इसको करने के बार इसको cool down करेंगे, 1 hour तक, 1 एक घंटी तक इसको क्या करेंगे, heat करने के बार, 2 to 90 degree इसको cool down करेंगे, इसको cool down करेंगे, इसको फिर रिफ्लक्स करना है, तब तक इसको रिफ्लक्स करना है, जब तक कि iodine का जो brown color होता है, वो disappear न हो जाए, iodine का color disappear न हो जाए, तब तक इसको आपको heat करना है, जैसे iodine का color disappear हो जाए, फिर आपको cool down करना है, इस condition में क्या होगा, जैसे iodine के color disappear हुआ, इसका मतब क्या होगा, iodine completely हट क्या, अभी आपको इसमें क्या बचा है, इसमें ATOH twice, magnesium ethoxide बना है, यही हमारा जो base है, यही water के impurity को हटाएगा, अब थर्ड श्टेप में क्या करना है, अब इसमें 1 लीटर तक, about RB में 1 लीटर तक, अब टू 1 लीटर, जिस solvent को, जिस ethanol को आपको purify करना है, ethanol को इसमें add करते हैं, add करने के बाद इसको reflux करते हैं, इसको reflux करते हैं, ठीक है, इसको reflux करने के बाद, आपको क्या करना है, कम सकम 2 घंटे तक आप इसको reflux कीजिए, इसको 2 घंटे तक अगर आप 2 hours तक इसको रिफ्लक्स करने के बाद cool down कीजे cool down करने के बाद इसको filter कर लेजे filter करने के बाद इसको store करना है किसके उपर restore करना है 3 angstrom molecular save के उपर 3 angstrom molecular save के उपर आप इसको store कर लेना है यह रहा इससे आपको लगबग अब जो आपको ethanol मिलेगा इस ethanol में लगबग बहुत कम amount में water content रहेगा 0.005% या इससे कम रहेगा यह आपका सबसे absolute और सबसे rapid method होता है यह रहा हमारा आज का ethanol के purification का method तो आपको मुझे लगता कि सारे चीज़े समझ में आए होंगी अगर कोई doubt होगा कोई problems होगी तो आप पूछे comment कर लेना ठीक है मैं आपकी doubt को उसको solve करने की courses करूँगा ठीक है thank you